चलो देखो इना, question देखो क्या है तुमारा, suppose a cubic polynomial fx equals to x cube plus px square plus qx plus 72 divisible by the both x square plus ax plus b and x square plus bx plus a where a, b, p, q are the constant and a not equals to b, find the sum of squares of the roots of the cubic polynomial. जो को सबसे पहला बात तो दिहान दो, कि हमारे पास जो है ना, एक cubic polynomial है, ठीक है, वो cubic polynomial के है, fx equals to x cube plus px square plus qx plus 72, ठीक है, अचे, cubic polynomial है, तो इसके तीन roots होंगे, इसके तीन roots होंगे, मान लो, alpha, beta और gamma, तीन roots होंगे, एक cubic polynomial के, अब क्या बोल रहा है, इसको दो quadratic polynomial, ये ये, ये वाला quadratic polynomial और ये वाला quadratic polynomial डिवाइज कर रहा है, तो किसी भी cubic polynomial को दो quadratic polynomial डिवाइज कर रहा है, इसका मतलब क्या होगा, ठीक है, अचा, उपर में अगर cubic polynomial लिखेंगे, तो वो कुछ इस तरह का होगा, x minus alpha, x minus beta, और x minus gamma, अगर ये cubic polynomial का root से तो ऐसा होगा, अच तो ये भी कुछ होगा तुमारा, x minus, x minus ये, नहीं, और इससे भी डिवाइज हो रहा है, तो इससे भी डिवाइज हो रहा है, तो x minus और x minus कुछ रहा होगा, नहीं, अच्छा बोलो, इस दोनों से भी ये डिवाइज हो रहा है, तो इस दोनों से डिवाइज हो रहा है, तो बास्के बमिर सब्स्क्राइब करें की एफा है और ही ऐसました Oke तो हो सकता है क्या यही दोनों हो सकता है यह दोनों हो सकता है यह दोनों हो कुछ भी हो सकता है अच्छा अगर मान लोग कोई अगर हम लोग यह दोनों लेते हैं अलफा गामा ठीक है तो तुम देखो एक क्या हो गया दोनों पॉलिनोमियल के एक रूट कॉमन हो गया अगर बा औरिकांस वापक थे हम लोग क्या कर लेते हैं अल्फाबिटा ही ले लेते हैं सब दोनों कॉमन हो गया तो कहने का मतलब प्रिक को दो क्वाइड करें तो मिनिमम वन्डूर्ट कॉमन जरूर होंगे मेदमंग वन्डूर जरूर और इस दोनों में इस दोनों में इस बाले कोड़ेटिक में और इस बाले कोड़ेटिक में होगा minimum one root common ठीक है तो पढ़ाये तम लोग पढ़े थे ना क्या हुआ था एक root common का कम से कम minimum one root common का condition लगाओ तो माल लेते हैं खिले अलफा दीदा common root common root in किस किस में किस में तुमारा x square plus ax plus b equals to zero and x square plus bx zero का जोरत नहीं है या लिख सकते हैं बराबन zero and bx plus a equals to zero एक root दोनों का common है एक root common है तो one is common तो क्या होगा तुमारा alpha square plus a alpha plus b equals to zero ठीक है और alpha square b alpha plus a equals to zero minus कर लो बाबू cancel a minus b और minus a minus b alpha बराबर zero तो a minus b common ले लो और क्या बचा alpha minus one equals to zero तो a equals to b आ रहा है और alpha equals to one आ रहा है पर यहाँ पहली भोल दिया एक और भी बराबर नहीं है alpha के आ गया तुमारा one आ गया तो जो एक common root है वो तो one आ गया तो इस alpha का value बाबू कितना आ गया one एक root तो अपने पो मिल गया ठीक है अच्छा अब थोड़ा देखो जिहां से अच्छा अगर इसका एक root one है इसका एक root one है तो दूसरा क्या हो जागा तो तुमारा एक को के या रूट वान एक रूट एक root वान एक रूट वाइब वान एक रूट और बेगतर है तो गामा का वैल्यू कितना है तो तुम्हारे पास तीनों रूट आ गया था क्या आ 1A और B अच्छा अब देखो क्या कह रहा है अब कह रहा है हमको निकालना क्या है sum of squares of the roots of the cubic polynomial तो cubic polynomial का roots क्या क्या रहा है one one का square a का square और b का square हमको यह निकालना है ठीक है यह हमको find करना है ठीक है तो हम लोग क्या जानते है a plus b plus p का whole square बराबर या दे फॉर्मूला तो a plus b plus c का whole square बराबर a square plus b square plus c square plus 2 तो हम लोग क्या करेंगे इसका value हम लोग क्या लिख लेंगे इसका value लिख देंगे a plus a plus a plus b ka whole square minus 2 बहार ले लो ठीक है a b मतलब a plus b ने a b na a b plus b ऐसके इसके value टो हम लोग पहले से यहां पर हां अगर alpha का value 1 है तो यहां पर रख दो तो 1 a plus b alpha का value condition of common root निकाल देते हैं alpha का value किसी कोई question में डाल दो तो alpha का value 1 आया तो डाल देंगत क्या जाएगा 1 plus a plus b equals to 0 तो इसकी value तो 0 होगे काम खत्म 2 अब क्या रहा है a plus b plus a b नहीं अच्छा a b a b देखो तो यहां से product of root आ रहा है तो इसका product of root कितना है minus b minus b by plus minus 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 b by a to minus कितना गया minus 72 by a कितना है 1 to minus 72 to a b का value कितना रहा है minus 72 plus a plus b का value क्योंकि a plus b कितना है 1 if 1 plus a plus b 0 है a plus b कितना आ जाएगा minus 1 तो यहां पर क्या होगे तुमारा minus 1 तो minus 2 into minus 73 तो minus minus plus 146 तो यह तुमारा answer रहा है ठीक है आया समझ में चलो not कर लोग इसको कितना कितना है तो